हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टु मा यूटूब चैनल फ्रेंड्स आज किस वीडियो लेक्चर में हम बहुत धर में से संबंधित जो की पिछले यूपी एस सी यूपी पीसियस आरो यारो और अधर इस्टेट पीसियस के परिक्षाओं में पूछे गए प्रश्ण हैं उन सभ तिरिशट इसापूरव और कहां पर तो यह कपिल वस्तु के निकट लूम्बनी में जो की वर्तमान में ये नेपाल में है ठीक है चले अगले प्रश्ण में चलते हैं अगला प्रश्ण है कि बुद्ध के जीवन के किस घटना को महा भिनिसक्रमण की रुप में जाना जाता है तो महा भिनिसक्रमण किसे कहते हैं इस प्रश्ण का जो सही उत्तर ऑप्शन सी उनका ग्रिह ताग और ग्रिह त्याग को ही हम बोलते हैं महा भिनिसक्रमण तीन सब्दों पर ध्यान दीजेगा एक तो है महा भिनिसक्रमण जिसे हम ग्रिह त्याग करते हैं और दूसरा ज जिसे प्राची नामरिशी पत्तनम कहते थे, वहाँ पर पहला उन्होंने पांच अपने शिश्यों को उपदेज दिया था, तब उसे कहा जाता है धर्म चक्र परिवर्तन, और इसको हम कहते हैं जब उन्हें ज्यान, इसकी बाद जब उनका मृत्तु कूर्शी नारा, जो कि मल की राजधानी थी, औहां पर इनकी मृत्तु हो जाती है, तब उसे कहा जाता है, महा परी निरवाड, क्या बढ़ जाता है, महा परी निरवाड, ठीक है, यहां पर यह सब लिखा हुआ है, ठीक है, इस प्रश्न का जो सही उतर, औक्षन सी, ग्रहत्याक से है, नेक्स कूद की मा किस वन्स से संबंदित थी, उनकी जो मा थी, वो थी कोली वन्स से, यानि कोली गड़ राज की थी, इसलिए वो कोली वन्स की कर्ण्या थी, ठीक है, उनकी माता का क्या नाम था, तो यादी आपको याद रखना है, उसके बाद, उनकी जो माता का नाम था, माता का प्रजापती गोतमी इनका लाणन पानर करती हैं और इनके पिता का नाम है शुद्धोधन और ये शाप के गड़ के प्रधान थे चलिए अगले प्रस्ण चलते हैं अगला प्रस्ण है कि बूध का जन्म हुआ था तो बूध का जन्म कहा हुआ था तो कपिल वस्तु के निकट लुंबनी में हुआ था अगला प्रश्ण है किनिम में से कौन सा नाम बुद्ध का दूसरा नाम है तो friends दिये गए विकल्प में से इनमें कोई भी विकल्प सही नहीं है इनमें से कोई नहीं तो इनका अन्य नाम क्या था तो बचपन में इन्हें सिधार्थ कहते थे बचपन में इनका नाम था सिधार्थ और इनको शाक के मुने भी कहा जाता था शाक के मुने या फिर ने तथागत कहा गया तो इनकी कुछ अन्य नाम है इन्हें दिया रखना है जब इनका बचपन का नाम सिधार था और ज्ञान प्राप्ति के बाद इनका नाम बोद्ध पड़ता हैं चलि आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्ण की तरह निम्निकित में से किस राजवन्स के अभिलेक से इस परंपरा का समर्थन होता है कि लुम्बनी जो है साक्क मुनि बोद्ध का जन्म अस्थ था तो किस राजवन्स के अभिलेक से तो वो है मौर के राजवन्स अभिलेक से और मौर के किस अभिलेक से तो मौर काल में असोक के समय असोक के अभिलेक से और अब उस अभिलेक का नाम क्या है उसे भी याद रखेगा उस अभिलेक का नाम है रुम्मिन देई अभिलेक से ठीक है एहां से सापक मोनी बोद्ध का जन्म की हमें जानकारी मिलती है आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्ण तरफ निम्लिखित में से कौन सा एक असोक का अभिलेक इस परंपरा की पुष्टी करता है कि गौतम बोद्ध का जन्म लुंबनी में हुआ था तो किस अस्तंब लेक से तो रुम्मिन देई अस्तंब लेक से डी आप्शन सही है अगला प्रश्ण है निम्लिखित में से किस राजा के एक अभिलेक से सूचना मिलती है कि सापक मोनी बोद्ध का जन्म लुंबनी में हुआ था तो किस राजा के अभिलेक से तो मौर कालिन जो है अ आगला प्रश्ण है कि महात्मा बुद्ध का महापरी निरवाड कहा हुआ था महापरी निरवाड किसे कहा जाता है जब महात्मा बुद्ध का मृत्टु हो जाती है जो अपना प्राण त्याग देते हैं तो उसी को कहा जाता है महापरी निरवाड तो यह हुआ था कूसी नार में तो इस घटना में क्या हुआ था मैं आपको बता दू यानि जो महात्मा बुद्ध थे वो मलों की राजधानी पावा पोशे हैं जहां वे चुंद चुंद नामक लुहार की आमरवाटिका में ठहरे उसने बुद्ध को शुकर मद्व खाने को दिया इससे उन्हें क्या हो हो गया रखता तिसार तो याद रखना है किस रोग क्या अंसर हो गया रखता तिसार हो गया और भायानक पीड़ा अत्पन हुई इस वेदना के बाद वे खूसी नारा यानि मल गड़राज की राजधानी थी वहां पहुंचते हैं और चार सो तीरासी इसापूर्व असी वर्ष के उम्मर में का क्या हो शरीर त्याग कर दिए उसी कहा जाता है महापरी निरवाड चली अगले प्रस्वी चलते हैं गोतम बुद्ध का महापरी निरवाड राज में हुआ था तो मलो की राजधाने उसी नारा में अगला का महापरिवार किस गड़ तंत्र में तो मलो की ठीक है सें प्रषिद है सब उपर के तरफ इसके बाद महापरिवार मंदिर अवस्थित है कि आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्ण के तरफ कि निम्निखित राज्यों में से किनका संबंध बोध के जीवन से था तो हम जैसा कि जानते हैं अंगुत्तर निकाह में 16 महा जनपतों का जिक्र मिलता है तो उनमें कोशल और मगत इन दो जहां भी गोतम बुध के जीवन से संबंध है तो तीन और चार यानि सी विकल्ब बिल्पल सही उत्तर है यानि गोतम बुध अपनी सिख्छा के परचार प्रसार है तो कहां कहां गया थे तो कोशल और मगत में अगला प्रश्न है गोतम बुध द्वारा अपने धर में दिख्छित किये जाना वाला अंतिम ब्यक्ति कौन था यानि जब गोतम बुध अपना प्राण त्याग किये कुशे नारा में किस अंतिम ब्यक्ति को अपने दिख्छित यानि दिख्छा दिया धर में की तो वो अथ्या शूवद्ध है इस प्रश्न का शही उत्तर है अगला प्रश्न है बोध द्वारा रुपानत्री निम्न बेक्तियों में से कौन सा अंतिम था तो वो है D. शूवद्ध अगला प्रश्न है कि बूध ने अपने जीवन का अंतिम वर्षा रितु कहां पर विताई थी इस प्रश्ण का जो सही उत्तर आप्शन B, बैसाली में ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्ण की तरफ निमिकित में से कौन सा एक बौध मत में निर्वाड की अवधाडा की सर्वस्रिष्ट ब्याख्षा करता है इस प्रश्ण का जो सही उत्तर आप्शन A, त्रिश्णा रूपी अगनी का शमन, जो कि एक बौध मत निर्वाड की अवधाडा है अगला प्रश्ण है कि अलार कलाम कौन थे ये अलार कलाम जो है ये बुद्ध के एक गुरु थे यानि जब गौतम बुद्ध अपना महा भिनिस्क्रमर जब गुरियर त्याक किया तो उन्होंने सबसे पहले अलार कलाम के आश्रम में पहुशे थे और उनसे वहाँ दिक्षा अगला प्रश्ण है महात्मा बुद्ध ने अपना पहला धर्म चक्र परिवर्तन किस अस्थान पर कितिया था इस प्रश्ण का जो सही उत्तर ऑप्शन B सारनात में इसका प्राची नाम है रिसी पत्नम जो कि वर्तमान में सारनात पराणसी की निकट है जहां पर उन्होंने पांच ब्रामर सन्नासियों को पहला उप्देश दिया था और इसी प्रथम उप्देश को ही क्या कहा जाता है धर्म चक्र परिवर्तन अगला प्रश्ण है बुद्ध ने अपना पहला उप्देश कहां दिया था तो पहला उप्देश कहां दिया था B यानि सारनात में नेक अगला प्रश्ण है बुध ने सरवादिक उपदेश कहा दिया था तो बुध ने सरवादिक उपदेश स्रावस्ति यानि जो कोशल राज की राजधानी थी वहाँ पर उन्होंने सरवादिक उपदेश दिया था अगला प्रश्ण है बुद्ध कौशाम भी किसकी राजिकाल में आये थें इस प्रश्ण का जो सही उत्र अप्शन भी उदयान नेट्स प्रश्ण है कि बुद्ध की मित्व के पश्णा प्रथम बौद संगती की अध्यचता की गई थी तो अजात्व के सासन काल में और उसकी अध्यचता किसने की थी तो महा कश्यप द्वरा और कहां पर पहली बोध संगती हुई थी तो ध्यारकना आपको राज ग्रिह के शप्त पड़ी गुफा में हुई थी और उस में मगत का सासक कौन था तो आजाद सत्रू था और इस बोध संगती की अधिशता महा कश्यप द्वरा की गे थी और बोध के जो प्रमुक शिषते आनंद और उपाली भी इस बोध संगती में उपस्तित थे ठीक है फ्रेंट्स चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्णी के तरग प्रथम बोध परशत का संचाल निम्रकित में से किस एक ने किया था तो प्रथम बोध संगती का जो संचालन किस ने किया था बी आउप्शन बिल्कुल सही है महा कश्यप ने इसकी अधिशता की थी अबला प्रश्ण है सब्त परड़ी गुफा इस्थित है तो सब्त बड़ी गुफा है राजगरी में जहां पर प्रथम बौध संगती हुई थी अगला प्रश्ण है भगवान बुध के महापरी निरवाड के बाद पहली बौध संगती कहां पर हुई थी यह आप्शन राजगरी जिसे राजगरी भी कहते है नेक्ट प्रश्ण है कि कस्मीर में कनिश्ट के सांसन काल में जो बौध संगती आयोजित हुई थी उसकी अध्यक्षता निम्निकित में से किष्णी की थी इस प्रश्ण का जो सहीवत्तर ओफ्शन डी वसु मित्र ने यानी कुल मिलाकर गौतम भूध की चार बौध संगती हुई थी तो मैं जो चतूर्थ बौध संगती थी वो उसकी अध्यक्षता वसु मित्र ने की थी और ये कुशार साशक कनिश के साशनकाल में हुई थी तहां रखना है कनिश के साशनकाल में और कहां पर हुई थी ये भी याद रखना है तो यह है आपका कश्मीर के कुंडलवन में हुआ था और इसकी अध्यचता की थी वश्व मित्र ने अब वश्व मित्र इसके अध्यच थे और अश्व घोष जो थे जे इसके उपाध्यक थे ठीके और चतुर्थ बोध संगती के समय ही क्या हुआ था बोध धर्म दो दायों में विभक्त हो गया जैसे हम हीन यान या फिर महायान कहते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं अगरे प्रेश्व की तरह बोध धर्म की महायान साखा और चार कुर्प से किसके सासनकाल में प्रकट हुई थी इस प्रेश्व का जो सही उत्तर आप्शन डी कनिस के समय ही क् बोध धर्म की दो शाखाओं में विभाजन हो गया था जैसे हम हीन यान यान और महायान कहते हैं आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्व की तरफ कनिश की सासनकाल में बोध सभा किस नगर में आयोजित की गई थी तो कश्मीर में कश्मीर के दी कौन से स्थान पे तो कुंडल वन में अगला प्रश्व है किस सासक के काल में चतूर्थ बोध संगती आयोजिन की गई थी तो कुशार की सासक कनिश के समय में अगला प्रश्व है चतूर्थ बोध संगती परशत हुई थी तो कनिश के सासनकाल में अगला प्रश्व है निमनिकित पर विचार कीजिए कि इन्होंने मुर्ती पूजक करना शुरू कर दिया था अगला प्रश्ण है यहां पर आप हीन यान और महायान में क्या अंतर हैं आप इने पढ़ सकते हैं किया है मैं आपको खुछ दिर्थ एक वीडियो पॉज कर देता हूँ आप इसे पढ़ लिजेगा चले आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्ण के तरफ निमनेखी चार अस्थानों में हुई बोध संगतियों का सही कारण क्या है सबसे पहली बोध संगति कहां पर हुई थी राजगरी यानि दो नंबर इसके बाद दूसरी बोध संगति बैसाली में यानि एक फिर तीसरी बोध संगति जो हुई थी वो हो तब पाटली फुत्र में यानि चार और तीसरी चौती बोध संगति हुई थी वो कुंडल वन मे इस प्रश्ण का जो सही उत्रों जाएगा दो एक चार तीन, दो एक चार तीन डी विकल सही है, अगला प्रश्ण है, इसे देख सकते हैं जो प्रथम बोधसंगती हुई थी, वो मगद अनलेज अजार सत्रू के समय, कहां पर हुई थी तो राजगीरी और राजगीर में, जो क सब्त परड़ी कुफा में, अर्दूती बोधसंगती काला सोख के सासनकाल में, और काला सोख के सासनकाल में कहां पर हुई थी, तो ये बैसाली में हुई थी, बैसाली में, और तिती बोधसंगती मोर समराः असोख के सासनकाल में, पाटले पुत्र में हुई थी, जो कि पुद्धिश इसके अध्धच थे और चतूर्थ बोधसंगती कनिश्ट के साशनकाल में कुंडलवन कस्मीर में हुई थी और इसकी अधिछता वश्वमित्र और उसकी उपाध्धकों थे और सोखोषने चलिए आगे बढ़ते हैं दूतिय बोधसंगती का आयोजन कहां पर की कि गे थी तो दूतिय हो थी बैशाली में किसके साशनकाल में तो काला शोक के समय हुई थी अगला प्रश्ण निम्निकित में से किस नगर्ल प्रथम बोधसभा आजोजित की गे थी तो इस प्रश्ण काज़व सही उत्तर आप्शन सी राजगीर या पिराजगरी ही कहते हैं बोध के जीवन की चार महतपुड घटनायों और उनकी संबंध चार स्थानों को नीचे उलेख है तो इन्हें मिराना है तो इनका जन्म कहां पर हुआ था तो कपिल वस्तु के निकट लूम्बनी में ज्यान प्रश्ण कहां हुई थी इनको बोध गया में प्रथम प्रवच के साथ चार सी विकल बीटुल सही उतर है अगला प्रश्ण है भारती कला में बुद्ह के जीवन के किस घटना का चितड़ म्रिग सहीध शक्र द्वारह हुआ है इस प्रश्ण का जो उत्तर है प्रथम उपदेश थीक्त जो कि सार नात में स्थित ठीक है चित्तर मिर्ग सहित चक्र मिर्ग सहित मतलब इसमें मिर्ग बना हुआ क्योंकि जो सार नाथ है जहां पर उन्हें पहला उपदेश दिया था तो वो एक मिर्ग बन था ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न के तरफ सुची वन को सुची दो के साथ मिराना है एक तरफ चिन दिया हुआ है और उसका अर्थ क्या है तो जन्म जन्म किस से संबंदित है, तो ये जन्म है कमल से संबंदित, प्रथम प्रवचन जो है उनका धर्म चक्र परिवर्तन से, महा बोधी एक बोधी बुरिच्छ से संबंदित है, तियाग यानि भोडा से संबंदित है, किक है, इस प्रकार से देखा जाए, तो इस प्रश्न का उत तर क्या होगा एक और चार और बी के साथ प्रथम प्रवचन दो इसको आप याद कर लेजेगा इसको आप इसकी बाद महात्मा बूतिक के संबंद में निम्रिकित कत्नों पर कौन सा कथन सही है तो देखते हैं, पहला कथन दिया है, उनका जन्म कपिल वस्तू, याने के निकट लंबनिंग होका था, सही है, उन्होंने बौध गया में ज्लाप्ट निकट लंबनिग होका था, ये भी चुर्णीट कुर्णीग है, और परोस्ट्य प crap through क्या है, जिस्सक्तूर भे व नहीं बनाया गया वो किहाँ पर है इनकी संबंध क्या है इस प्रश्ठ का जो सहीवतर। आपसें वी गॉत्तम बोध्त को ज्ञान प्राप्त हुआ हाँ वहीं पर महाँ बोधि-मंदिर बनाया गया है za अगला प्रश्ण बोध गया में बोधी ब्रिच अपने वंस की इस प्यूडी का है तो ये है आपका पांचमी प्यूडी का अब इसका क्या मतलब है तो फ्रेंट्स इसके पीछे कहानी है कि जो एक्चुल में जहां पर महात्मा बोध्यों को ग्यान प्राप्ति होई थी वो व ससांक नाम लिख दिरावया पर तो उन्होंने क्या किया उस ब्रिच को काड़ दिया ये किसके अनुपसार है तो ये हेन सांग जो की चीनी यात्री था उनके लिख्योई गरंथ में हमें जनकारी मिलती है फिर जो हमें पांचमी प्यूडी के बोध्य ब्रिच है वो ब्रिच जो अभी पूरी तरह सरक्षित है अब अभी जाएंगे तो बस केवल इसके पत्तियों चूने उठाने का दिकार और इसके पास यो निकट नहीं जाता है तो पांचमी प्यूडी के है चली आगे बढ़ते हैं अगर प्रश्ण के तरफ इसकी पूरी कहाने आप इसे पढ़ सकते हैं वीडियो पॉच करके निम्लिकित में से कौन सा बुद्ध पवित अस्थल निरंजरा नदी पर है तो निरंजरा नदी जो है आपका बोध गया जिसे हम और फालगो नदी की नाम से जानते हैं तो जहां पर यह वत्तम बुद्ध का पवित अस्थल जहां पर आच्रण के सुद्धता और पवित्रता से संबंदी थे अगला प्रश्न है निम्लिकित में से कौन बुद्ध के जीवनकाल में संग प्रमुख होना चाहता था तो वो था इनका जो चचेरा भाई था देवदत्य ठीक है आगे चलकर यह इनका विरूधी बन जाता है अगला प्रश्न है गौतम बुद्ध ने अपनी मित्तु के उपरांत बौध संग के नेत्रूत के लिए निम्ल में से किसे नामित किया तो उपरूत में से कोई नहीं मतलब गौतम बुद्ध ने मित्तु के बाद किसी को बोध का नेत्रित नहीं दिया वो चाहते थें कि जो उनके द्वरा दिये गए उपदेश है जिसे धर्म और विनाई के जो उनको ही आगे मार्ग दर्शक बनाने के लिए कहा अगला प्रश्ण है अश्टांग मार की संकांतना क्या है तो किसका अंग है इस प्रश्ण का जो सही हो तो आफशन डी धर्म चक्र परवर्तन सुप्त का विश्यक वस्तु है अगला प्रश्ण है गौतम बुद्ध के बारे में निम्निम से क्या सकते है वे कर्म में विश्वास करते थे तो यह बिलकुल सही है वे आत्मा का सरीर्य परिवर्तार मानते थे तो इसमें क्या है ऐसा नहीं है जिसमें आत्मा विश्वास नहीं करते थे निरवार प्राप्त में विश्वास करते थे तो यह सही है इस्वर की सत्ता में विश्वास करते ये भी इसकलत है एक और तीन इसमें सही है जो कि विकल्प में नहीं दिया हुआ है ठीक है आगे बढ़ते हैं अगरे प्रश्ण के तरफ बोध शंग विक्षूडी के रूप में इस्तरियों को प्रवेश की अनमती बुध द्वारा दे गई कब तो वो है आपका बैसाली में यानि अपने सिस प्रियानन के कहने पर बुध ने बैसाले में इस्तरियों को अनमती मिले थी और सबसे पहले चुश्वर प्रथम सामिल होने वाले महिला कौन थी तो इनकी मौशी जिनका लालन पानन ने किया था महा प्रजापती गौत में ही थी अब लाप्रशने त्री पतक क्या है तो त्री पतक को हम बोलते हैं ये महाभीर के तीनो नगीने कौन-कौन है त्री पतक के अंत्रगर त्री पतक में पहला है इसमें बिने पितक और इसके बाद है आपका सुत्त Пितक शुत्त पिटक और एक है आपका अभी धम पिटक यानि बिने शुत्त और अभी धम पिटक बिने पिटक मेंने संग संबंदित नियम तथा आचार की सिछाएं दी और सुत्त पिटक में धार्मिक सिधान्त के बारें बता हैं और अभी धमपिटक, दार्षनिक शिद्धान से संबंदित है, अगला प्रशन है, त्री पटक ग्रन्थ किस धर्मे से संबंदित है, यह है बोध धर्मों से, आगे पढ़ते है अगले प्रशनिक की तरफ, निम्नेकित में से किस बौध गरंध में संग जीवन के नियम प्राप्थ है तो नियम जो पद्धतिवर था वो बिने पिटक में बेविकल्ब सही है तो फ्रेंड्स ये रहा आपका बौध धर्म से समब्धि 63 कोशन ये वीडियो का पार्ट वन है हम नेक्स पार्ट में अभी आपके करीब इतना ही कुशन और ही मिलेंगे जो कि पिछले कुछ एक्जामों में पूछे गए हैं ठीक फ्रेंड्स आप अपना प्रतिक्रिया अपना कमेंट और कमेंट बॉक्स में लिख कर भेजें कि आपको ये वीडियो कैसी लगी ये वीडियो आपको अच्छी लग रही है तुसे लाइक शेर करना ना बुलें और अभी तक इस चनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो सस्क्राइब कर लिजिए जिससे कि आपको आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके है टिके फ्रेंड्स फिर हम जल्दी ही मिलेंगे तब तक लिए जहें जय भारत